सब्सक्राइब जानते हैं इस एकधार्षी की कतह सुनने मास से बाच पहिं जल काफल मिलता है। मिलता है इतना ही नहीं शूर्य तथा चंदमा चंद ग्रहन पर और पुरूच्वेत में सनान करने से फल मिलता है भगवान विश्णू की पूजा का फल समुन तथा बंधारी बंधारी दान करने वाले सिंग राशियों वालों और को गोदावरी नदी में सनान करने से जो फल म मिलता है भगवान की पूजा का फल सावन मास में कृष्ण पक्ष की एकादसी के फल के बरावर मिलता है अत्य भक्ति भाव से भगवान की पूजा पूजा ना बन सके तो सावन मास में कृष्ण पक्ष की एकादसी जिसे कामदा एकादसी कहते हैं उसका ब्रत करने तो आपको भगवान विश्णु सोने चानी अत्वा किसी प्रकार के धन से प्रसंद नहीं होते जितना की तुसी के प्रश्याद्वा तुलसी के पूजन से होते हैं जिस ननारी ने भगवान विश्णु का आशिरवार प्राप्त करना हो उसे तुलसी का पूजन अवश्य करना होगा हे नार मैं स्वेम भगवान नारन की प्रिया तुलसी जी के पूजा कर हर एकादरशी का ब्रत के साथ करता हूँ और मैं आपक दूर हो जाते हैं और सताहिस्टव ही रहते हैं तुलसीद जी के मिले जल से श्नान करने से मानव रोखमक्त हो जाता है और हो जाता है उसे कोई भी रोख आकर तंग नहीं करता और उपसब उनके सब सब्सक्तरू का नाश होता है व्लोविष्णू भगवान की जै वोड काम्ता एक आदशी की जै शीमन नारायन नारायन भज्वन नारायन जो नारायन नाम लेत है मात पिता कुले ता रायन शीमन नारायन नारायन भजवन नारायन पान की जै बोल कामदा एकादशी की जै बोल बोले बाबा की जै बोल पारवती मैया की जै सबी भक्तों को राधी राधी हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक करें अपना साथ हमेशा हमें ऐसे ही बनाई रखो राधी राधी